Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number two, find the squares of the following numbers using diagonal method. यहाँ पर फाइव क्वेश्चन दिए हुए हैं, सेकेंड में फाइव पार्ट्स, और इसको सॉल्व करना है diagonal method से Square निकालना है। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो पहले फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट 98। देखिए करना क्या होगा, diagonal method में करना क्या होता है कि हमें जितने डिजिट्स होते हैं उतने डिजिट्स का एक Square बना लेना होता है। ठीक है, देखिए दो डिजिट्स हैं तो हमें Square बनाना है और दो पार्ट्स कर लेना है। ठीक है, तो आपको बता रहा हूँ यहाँ पे दो डिजिट्स हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम खींच लेंगे डायरेक्टली ऐसा एक Square बना लेंगे इस तरह का, और बीच में से एक पार्टीशन कर लेंगे। देखिए एक ही बार मतलब दो कॉलम बनाएंगे और दो रोज बनाएंगे, इसलिए बना रहे हैं दो कॉलम और दो रो क्योंकि दो यूनिट, two digit का ये नंबर है। ठीक है, तो हम लोग सॉल्व करेंगे जब ये थ्री डिजिट का तो तीन कॉलम और तीन रोज बनाना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ क्या करना है। अब ऐसा बनाने के बाद आपको ये नाइन एट लिख लेना है। यहाँ पर, यहाँ पर नाइन मतलब ये नाइन बता रहा है कि इस कॉलम के लिए नाइन यूज होगा, और यहाँ पे एट बता रहा है कि इस कॉलम के लिए एट यूज करेंगे। ठीक है, मतलब कि यूनिट्स प्लेस का डिजिट जो है राइट साइड वाला कॉलम जो है इसके लिए यूज करेंगे, और यूनिट्स प्लेस ये टेंस प्लेस वाला डिजिट है नाइन उसको यूज करेंगे फर्स्ट कॉलम में। ठीक है, अब जो है इसी नाइन एट को हम इस साइड भी रख देते हैं। ठीक है, मतलब कि यहाँ और यहाँ। अब यहाँ ये क्या बता रहा है, ये जो नाइन बता रहा है कि इस फर्स्ट रो में रखेंगे, फर्स्ट रो के लिए जो है इस नाइन का यूज करेंगे और सेकंड रो के लिए यूज करेंगे एट का। ठीक है, उसके बाद अब देखिए यहाँ पे डायगोनल बना लेते हैं, मतलब कि जितना भी ये Square बना हुआ है, देखिए ये एक Square है, ये एक Square है, ये भी एक Square है, ये भी है, इन सब का क्या करेंगे एक बना लेंगे डायगोनल, यहाँ से खींच करके ऐसे सबके लिए। ठीक है, इसको बना लेंगे और यहाँ भी खींच लेंगे ये, उसके बाद यहाँ से भी खींच लेंगे। अब देखिए करना क्या है, यहाँ पर जो मेथड है वो ये है कि इस फर्स्ट कॉलम में ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो फर्स्ट कॉलम और फर्स्ट रो में, मतलब कि ये वाला जो बॉक्स है, यहाँ पर नाइन आएगा और ये नाइन आएगा। ठीक है, आप क्या करोगे, बस ऐसे करके देख लोगे कि ये कौन सा कौन सा नंबर आ रहा है इसमें, तो ये दोनों नंबर आएंगे इसमें। ठीक है, तो क्या करना है कि इन्हीं दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर मिलेगा वो टू डिजिट का हमेशा मिलेगा। ठीक है, क्योंकि ये एक सिंगल नंबर है। नाइन नाइन क्या हो जाएगा एट्टी वन, नाइन नाइन जा एट्टी वन, तो एट्टी वन को पहले एट के ऊपर लिखेंगे और नीचे वाले पार्ट में जो है वन लिखेंगे। ऐसे ही मल्टीप्लाई करके लिखना है। देखिए अब नाइन, अब इस वाले बॉक्स में कौन सा आएगा, ये वाला नाइन आएगा और ये वाला एट आएगा। ठीक है, इसका मतलब कि नाइन एट जा सेवेंटी टू तो यहाँ सेवन लिखेंगे, यहाँ टू लिखेंगे। क्लियरली समझ में आ रहा है? ओके अब इस वाले बॉक्स में ये जो नाइन है, ये आएगा और ये जो एट है, वो आएगा। इसका मतलब कि हमें एट और नाइन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एट नाइन जा सेवेंटी टू, सेवन लिखेंगे यहाँ पे, टू लिखेंगे। क्लियर? अब इस वाले जो फोर्थ वाला जो आपका बॉक्स है, स्क्वायर है, इसमें ये एट आएगा और ये वाला एट आएगा। बस ये आपको चेक करना है कौन सा नंबर आएगा इसमें। तो ये दोनों नंबर आएंगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा एट एट जा सिक्सटी फोर, लिखेंगे सिक्स, यहाँ लिखेंगे फोर। अब देखिए इसके बाद ही असली महाभारत है, एकदम अच्छे से मतलब समझ जाइए यहाँ पर क्या करना है। यहाँ पर कलर चेंज कर लेते हैं ताकि अच्छे से दिखे। ओके, तो यहाँ पर जो फोर है, यहाँ देखिए ये जो यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जो है, इसमें एक ऐसे एरो खींच लेते हैं और ये बताता है कि इस इसमें इस एरो के डायरेक्शन में जितने भी नंबर्स होंगे सबको ऐड करना है। और देखिए यहाँ से यहाँ तक खींचे थे ना एक, एक यहाँ से यहाँ तक में खींचेंगे एक, मतलब ऐसे। उसके बाद से देखिए यहाँ से और यहाँ तक में यहाँ से खींचेंगे, उसके बाद यहाँ से इधर खींचेंगे। अब ध्यान दीजिए बॉक्स के अंदर जो नंबर्स है बस उनको ही ऐड करना है। देखिए यहाँ पर तो कुछ ऐड करना नहीं है, फोर को डायरेक्टली यहाँ पे फोर लिख दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर इन सभी को लिख करके, मतलब कि देखिए यहाँ पर जो एरो है ये ऐसे जाएगी, ऐसे जा रही है, ठीक है। मतलब कि इस डायरेक्शन में जितने भी नंबर्स हैं इस वाले, मतलब कि मैं यहाँ ड्रा कर रहा हूँ, देखिए ये वाला जो लाइन है और ये वाली जो लाइन है, इन दोनों के बीच में जो नंबर्स हैं उनको ऐड करके यहाँ लिखना है। ओके, तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। ओके, ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, सिक्स टू एट और eight two, eight two ten हो जाएगा। यहाँ लिख लेंगे टेन, राइट। यहाँ पे ऐड करना है वही चीज़, यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर ऐसे ऐड करना पड़ेगा, मतलब कि सेवन वन और सेवन ऐड करेंगे तो seven seven fourteen, fourteen one fifteen, तो यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन। क्लियर। यहाँ पर देखिए इसके डायरेक्शन में क्या है, केवल एट ही है, तो यहाँ लिख लेंगे केवल एट। अब देखिए ये लिखने के बाद, ये सॉल्व करने के बाद अब हम आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। मीन्स यहाँ लिख सकते हैं कि सो 98 का जो स्क्वायर आएगा वो आएगा, यहाँ पर देखिए इसका यूनिट्स प्लस क्या है, केवल यही है, फोर ही है, तो फोर को फोर ही लिख देंगे। अब यहाँ पर चेक करेंगे कि इसका यूनिट्स प्लस क्या है, तो जीरो है, तो जीरो को लिख देंगे। और जो टेंस प्लस का नंबर रहेगा वन, उसको यहाँ ले जा करके अगले वाले नंबर में ऐड कर देंगे, मतलब प्लस वन कर देंगे। क्या मिलेगा यहाँ पर, सिक्सटीन मिल जाएगा। अब सिक्सटीन में बताइए यूनिट्स प्लस क्या है, सिक्स है, तो सिक्स लिख देंगे यहाँ पर। अब इसका जो टेंथ प्लस का डिजिट है वो जा करके एट में ऐड हो जाएगा, तो एट प्लस वन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो ये नाइन में क्या है, एक ही डिजिट है, डायरेक्टली यहाँ पर रख लीजिए। तो लास्ट में तो एक डिजिट हो या दो डिजिट हो उसको रखना ही पड़ता है। तो यही आपका आंसर हो गया।
ओके, तो इसमें वेरीफाई करने के लिए नहीं पूछा है कि आप जो है यूजुअल multiplication से मल्टीप्लाई करिए और वेरीफाई करिए, ऐसा कुछ नहीं पूछा है। वैसे ये करेक्ट आंसर है आपका नाइन सिक्स जीरो फोर आएगा। चलिए अब यहीं पर कर लेते हैं सेकेंड। सेकेंड आपका है थ्री डिजिट का नंबर है और वो है आपका टू सेवन थ्री, ठीक है। यहाँ भी आप क्या करेंगे कि अब यहाँ पर तीन कॉलम का बना लेंगे एक Square, ठीक है, और इसमें तीन पार्टीशन करेंगे, वन टू एंड थ्री, ठीक है। और इधर भी कॉलम तीन बना लिए और इधर नीचे भी रो बनाना है तीन, three rows and three columns, इस तरीके से, ठीक है। और टू सेवन थ्री नंबर है तो पहले पहले यहाँ पर फर्स्ट में लिखेंगे टू, यहाँ लिखेंगे सेवन और यहाँ लिखेंगे थ्री, ठीक है, सिंपली ऐसे लिख देंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे टू, यहाँ लिखेंगे सेवन और यहाँ लिखेंगे थ्री। अब बना लेंगे इसमें कॉलम, सॉरी डायगोनल। तो डायगोनल बनाएंगे तो यहाँ से यहाँ से ऐसे ऐड कर लेंगे, यहाँ भी बना लेंगे डायगोनल, ये हो जाएगा डायगोनल। अब यहाँ से भी डायगोनल बनाना होगा ये, ठीक है, और ये डायगोनल मिला देंगे ऐसे, यहाँ से बन जाएगा। उसके बाद ये डायगोनल बन जाएगा, उसके बाद यहाँ से ये, फिर ये डायगोनल, ठीक है, हमने डायगोनल बना लिया। उसके बाद अब क्या करना है, देखिए अब इस वाले Square में ये वाला नंबर आ रहा है और ये वाला नंबर आ रहा है, ठीक है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे। अब यहाँ पर ध्यान देना है कैसे लिखेंगे। देखिए टू टू जब फोर आएगा ना, फोर आएगा मतलब कि केवल फोर आएगा, तो फोर को हम समझेंगे कि दो डिजिट का नंबर है, तो इसको यदि हमें दो डिजिट के फॉर्म में लिखना हो तो क्या करेंगे, फोर इक्वल टू लिखना पड़ेगा हमें जीरो फोर। जीरो फोर क्या है, टू डिजिट का नंबर है, तो जीरो लिखेंगे ऊपर और नीचे लिखेंगे फोर। एकदम ये ध्यान रखिएगा, ये मत करिएगा फोर ऊपर लिख दीजिएगा नीचे लिख दीजिएगा जीरो, ऐसा मत करिएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इसमें लाना है तो यहाँ पर टू आ रहा है और ये सेवन आ रहा है, ठीक है, तो क्या करना है, सेवन टू जा फोर्टीन, मल्टीप्लाई कर लीजिए, फोर्टीन आएगा, फोर्टीन का वन यहाँ, फोर यहाँ, यहाँ पे दो डिजिट का नंबर तो आ ही रहा है, तो वन यहाँ लिखेंगे, फोर यहाँ लिखेंगे। उसके बाद इस वाले कॉलम में क्या आ रहा है, ये टू आ रहा है और ये थ्री आ रहा है, मतलब टू थ्री जा सिक्स होगा, सिक्स होगा तो यहाँ जीरो लिखेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, सिक्स लिखेंगे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कभी भी सिक्स जीरो मत लिख दीजिएगा, हमेशा जीरो ऊपर लिखेंगे या नीचे सिक्स लिखेंगे यदि एक डिजिट आएगा तो। अब यहाँ पर देखिए ये टू है और ये सेवन है, यहाँ पर क्या आएगा, ये टू आएगा, मतलब ये वाला नंबर यहाँ पे आ रहा है और ये सेवन आ रहा है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है, मतलब कि अरे यहाँ पे तो सिक्स रहेगा, ओके, यहाँ पे हो जाएगा सेवन टू जा फोर्टीन, तो यहाँ पे हो जाएगा वन एंड फोर। अब यहाँ पे करते हैं तो ये सेवन सेवन आएगा, सेवन सेवन फोर्टी नाइन होगा, लिख देंगे फोर और नाइन, यहाँ सेवन और थ्री आएगा, यहाँ पर सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, टू वन, यहाँ देखिए थ्री और टू आएगा, थ्री टू जा सिक्स, तो जीरो लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो टू लिखेंगे वन लिखेंगे, और यहाँ पर थ्री थ्री जा नाइन, तो यहाँ लिखेंगे जीरो और यहाँ लिखेंगे क्या नाइन, हो गया। ओके, अब यहाँ पर असली कमाल है, अब इसको हम ले लेते हैं कलर चेंज। देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पे आपको ऐसे खींच लेना है, फिर यहाँ पे ऐसे बना लेना है, फिर ऐसे। ये एरो बता रही है कि इनके, इस एरो के डायरेक्शन में जितना भी ये बन रहा है उन सबको ऐड करना है नंबर्स को, ठीक है। और यहाँ पे ऐड करना है, यहाँ पे ऐड करना है और यहाँ ऐड करना है। तो देखिए क्या क्या ऐड करेंगे। नाइन, इसमें तो नाइन ही है केवल, नाइन लिख देंगे एज इट इज़. अब इस वाले देखिए कॉलम में क्या है, ये कितने लोग, कितने मतलब ये जो एरो है कितने नंबर्स को काट रहा है, बस उन सबको ऐड कर देंगे। तो वन और वन को ऐड कर देंगे, क्या मिलेगा, टू मिलेगा। अब यहाँ पर ये एरो जो है ये इतने नंबर को काट रहा है, मतलब कि six plus two plus nine कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, एट एट सेवनटीन हो जाएगा, सेवनटीन एंड टू नाइनटीन हो जाएगा, nineteen and six twenty five, तो ट्वेंटी फाइव का हम लिख देंगे फाइव, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब ये जो थ्री वाला है नंबर, ये पूरा इसको ऐड करेंगे, मतलब फोर थ्री ट्वेल्व हो जाएगा ये। अब इस वाले ये जो है इनको ऐड करेंगे, मतलब फोर और टू सिक्स। यहाँ पे क्या है, जीरो है केवल, बीच में देखिए जीरो है, केवल लिखेंगे जीरो। अब यहाँ पे आंसर आना स्टार्ट होगा। देखिए कैसे करेंगे अब। सो, हमारा आंसर जो होगा टू सेवेंटी थ्री का जो स्क्वायर होगा वो होगा क्या, जो अब यहाँ से देखेंगे यूनिट स्पेस का डिजिट क्या है, यहाँ नाइन ही अकेले है तो नाइन लिख देंगे, यहाँ टू अकेले है तो टू लिख देंगे। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव का फाइव जो है यूनिट स्पेस का डिजिट है, तो पहले उसको फाइव को लिख देंगे और टू जो बचेगा उसको हम ला करके अगले वाले में ऐड कर देंगे, मतलब प्लस टू कर देंगे। यहाँ मिल जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन का अब यूनिट स्पेस क्या है, फोर है, तो फोर को हम यहाँ लिखेंगे। उसके बाद से जो वन है वो चला जाएगा अगले वाले में, मतलब सिक्स में ऐड हो जाएगा, सिक्स प्लस वन मतलब क्या हो जाएगा सेवन, और सेवन को, सेवन तो एक ही नंबर है, इसको यहाँ उतार लेंगे। उसके बाद क्या है, ये जीरो है तो जीरो को क्या रखना है यहाँ पर, जीरो को रखें चाहे ना रखें बिल्कुल सेम है। तो आपका आंसर आएगा ये seventy four thousand five hundred twenty nine. Okay, तो ये आपका आंसर हो गया। अब सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो अब जो नेक्स्ट वाला है आपका थर्ड वन, इसको अब यहाँ से लेकर के अब फोर्थ फाइव जो है थोड़ा सा फास्ट करेंगे, ठीक है। चलिए फास्ट करते हैं। तो थ्री फोर एट करना है, थ्री फोर एट लिख दीजिए। अब यहाँ पर देखिए तीन नंबर्स हैं तो हम बना लेंगे थ्री डिजिट का एक स्क्वायर। ओके, तो ऐसा बना लिए। उसके बाद इसको तीन पार्टीशन करेंगे, एक हो गया ये और एक हो गया यहाँ से ऐसे। उसके बाद ऐसे कर लेंगे one and this is two. अब यहाँ पर हम ये भी खींच लेते हैं ऐसे। ओके, तो अब यहाँ से ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया, फिर ओके। अब यहाँ पे नंबर्स को लिख देते हैं। देखिए थ्री लिखेंगे यहाँ पर, यहाँ लिखेंगे फोर और यहाँ लिखेंगे एट और यहाँ लिखेंगे three four eight. Three three जा नाइन तो जीरो लिखेंगे यहाँ पे और यहाँ पे लिखेंगे नाइन, ठीक है। थ्री फोर जा ट्वेल्व तो वन टू, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, यहाँ देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व तो ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, यहाँ लिखेंगे सिक्सटीन, फोर एट जा थर्टी टू, यहाँ लिखेंगे थर्टी टू, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर का फोर लिखेंगे, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू का थर्टी टू यहाँ पर देखिए एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर लिख देंगे। अब यहाँ पर ऐसे एरो बना देते हैं, ऐसे बना देते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे फोर है केवल, फोर को फोर लिखेंगे। अब इस वाले में क्या है, इस वाले में जो है सिक्स प्लस फोर टेन हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पर इस वाले को ऐड करेंगे पूरा, फोर थ्री कितना हो जाएगा, seven seven six, thirteen thirteen and three sixteen, sixteen and four twenty. अब यहाँ पे करेंगे फोर फोर, ये टू टू फोर हो जाएगा, four one five, five and four nine. Okay, अब यहाँ पर हो जाएगा नाइन वन टेन और वन इलेवन। कहीं पर गलती मत करिएगा, जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। सो थ्री फोर्टी एट का जो स्क्वायर होगा वो होगा, देखिए यहाँ पर क्या है, यूनिट्स प्लस फोर है तो फोर लिख देंगे केवल। यहाँ पर यूनिट्स पर लिखेंगे जीरो लिखेंगे, वन जो आएगा वन को आगे ऐड कर देंगे ट्वेंटी वन हो जाएगा। ट्वेंटी वन का वन लिखेंगे, टू जो है इधर आ जाएगा, नाइन में ऐड करेंगे तो इलेवन हो जाएगा, इलेवन का वन लिखेंगे, फिर वन चला जाएगा इसमें तो ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व का टू लिखेंगे और वन चला जाएगा इसमें, मतलब कि वन को वन ही लिखेंगे, मतलब कि ये इतना आ गया one lakh twenty one thousand one hundred four. Okay, यही आपका आंसर है। चलते हैं आप फोर्थ कर लेते हैं इसी में। तो यहाँ पर है आपका टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव। क्या करना है आपको, फिर यहाँ पे एक ब्लॉक, सॉरी यहाँ पे उल्टा बन रहा है ये थोड़ा सा, इसको सीधा बनाते हैं। ओके, ये हो गया, ये हो गया और ठीक है। अब यहाँ पर हम बना लेंगे तीन पार्टीशन, तो यहाँ पे first, second and third. Okay, फिर यहाँ पे हो जाएगा फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड। अब यहाँ पर हम बना लेते हैं ऐसे डायगोनल, राइट, ये डायगोनल बनाते हैं इसीलिए इसको बोलते हैं diagonal method. ओके, तो हमने बना लिया ये। अब यहाँ पर जो नंबर्स हैं यहाँ पर लिख दीजिए टू, यहाँ नाइन और यहाँ फाइव लिख दीजिए। तो यहाँ पे टू लिखिए, यहाँ लिखिए नाइन और यहाँ लिखिए फाइव। ओके, अब देखिए इस कॉलम में यहाँ टू टू जा फोर, तो यहाँ लिखेंगे जीरो, यहाँ लिखेंगे फोर, टू नाइन जा एटीन, यहाँ लिखेंगे वन एट, टू फाइव जा टेन, तो यहाँ लिखेंगे वन जीरो, नाइन टू जा एटीन का वन एट, नाइन नाइन जा eighty one, eight one, nine five जा फोर्टी फाइव तो फोर और फाइव, यहाँ नाइन टू जा सॉरी फाइव टू जा, फाइव टू जा टेन, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव।
अब यहाँ पर हम जो है सॉल्व कर लेंगे। देखिए यहाँ पर एक एरो बनाएँगे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर यहाँ, फिर यहाँ और यहाँ। देखिए अब यहाँ पर तो फाइव ही केवल है तो फाइव लिख देंगे। अब यहाँ पर सबको ऐड करेंगे तो फाइव और two seven, five two seven and five twelve, एकदम करेक्ट ऐड करेंगे यहाँ पर। देखिए ये इन सबको ऐड करेंगे मतलब zero plus four plus one मतलब फोर फोर एट और वन नाइन। यहाँ पे ऐड कर लीजिए सबको। देखिए वन और एट, एट से ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पे कर लीजिए, देखिए फोर और टू सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, और ये तो जीरो ही है। केवल इसमें देखिएगा बॉक्स के अंदर, ना कि टू को ऐड कर लीजिएगा यहाँ पर, गलत हो जाएगा। चलिए यहाँ पर अब हमारा आंसर आने वाला है, तो यहाँ पर लिख लेंगे सो टू नाइन्टी फाइव का स्क्वायर जो होगा वो होगा, देखिए फाइव को ऐसे उतार लेंगे क्योंकि फाइव अकेले हैं। यहाँ पर देखिए टू को उतार लेंगे यहाँ पर, मतलब सबका यूनिट्स प्लेस देखेंगे बस। टू हो गया, टेंस प्लेस हो गया करेंगे, अगले वाले में ऐड कर देना है, तो वन को यहाँ पर ऐड करेंगे तो टेन आएगा, टेन का जीरो बढ़ाएंगे, फिर टेन का वन जो है इसमें ऐड करेंगे, जब वन तो क्या आएगा टेन आएगा, टेन का जीरो यहाँ पर ले दिए और वन को क्या करेंगे इसमें ऐड करेंगे, इसमें प्लस वन करेंगे तो मिलेगा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन का जो सेवन है वो यूनिट्स प्लेस का डिजिट है यहाँ रखेंगे, और टू को ऐड कर लेंगे सिक्स में, कितना हो जाएगा एट, एट को रख लेंगे यहाँ पर। उसके बाद से उसके आगे तो जीरो ही है, जीरो को रखना नहीं है, आपका यही क्या हो गया आंसर हो गया, means eighty seven thousand, eighty seven thousand twenty five. Okay last one है वन सेवन वन, इसको आप करते हैं तो यहाँ पर इरेज करना पड़ेगा। जब नोट करना होगा तो आप जो है वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं सॉल्व कर लेता हूँ। तो आपका जो फिफ्थ वन है ये आपका है वन सेवन वन, तो यहाँ पर एक बना लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर हो जाएगा पार्टीशन वन टू, ठीक है, और ये हो गया वन टू। ओके, तो हमने डायगोनल बना लिया। अब यहाँ पे अब क्या करना है कि यहाँ पर लिखना है वन, यहाँ लिखना है सेवन और यहाँ लिखना है वन, ठीक है, फिर वन सेवन वन। अब ध्यान दीजिएगा इस कॉलम में वन इंटू वन करेंगे तो क्या मिलेगा जीरो और वन मिलेगा। वन इंटू सेवन करेंगे तो सेवन आएगा और यहाँ जीरो जीरो और सेवन लिखेंगे। एकदम याद रहे यहाँ पर, यदि वन डिजिट का आता है तो ऊपर जीरो लिखेंगे, नीचे वाले में नंबर लिखेंगे। वन इंटू वन क्या आएगा, वन आएगा तो जीरो लिखेंगे ऊपर और नीचे लिखेंगे वन, एकदम ध्यान रखिएगा इसे। सेवन इंटू वन करेंगे तो जीरो और सेवन लिखेंगे, सेवन सेवन फोर्टी नाइन होगा तो फोर्टी नाइन फोर ऊपर लिखेंगे, नाइन नीचे लिखेंगे। सेवन वन सेवन तो जीरो और सेवन लिखेंगे। वन इंटू वन करेंगे तो जीरो और वन लिखेंगे। वन इंटू सेवन करेंगे तो जीरो और इंटू जीरो और सेवन लिखेंगे। वन इंटू वन करेंगे तो क्या आएगा, जीरो और वन लिखेंगे। अब क्या करना है आपको पता ही है, ऐसे एरो बना लीजिए।
अब ध्यान दीजिए, अब यहाँ पे इसको लिखेंगे तो ये तो वन ही रहेगा, इन सभी को ऐड कर लीजिए इधर से। सेवन और सेवन कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन का फोर फोर्टीन लिखेंगे। नाइन वन टेन और वन इलेवन, तो यहाँ लिखेंगे इलेवन, इन सभी को ऐड करने पर। यहाँ पर ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए seven seven fourteen, fourteen and four eighteen हो जाएगा, एटीन का यहाँ पर लिखेंगे एटीन। अब यहाँ देखिए सेवन और वन कितना हो जाएगा, यहाँ सॉरी सॉरी सेवन नहीं है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, केवल यही लिखेंगे zero plus one plus zero मतलब कि वन, केवल वन आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, जीरो आएगा। ओके, अब ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर ऐड करने वाले हैं हम, तो यहाँ पे हो जाएगा सो वन सेवेंटी वन का स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ पर यूनिट स्पेस का डिजिट क्या है, वन है तो वन लिख देंगे, उसके बाद यहाँ फोर है तो फोर लिख देंगे, जो टेन स्पेस का डिजिट है उसको आगे वाले में ऐड कर देंगे, मतलब कि इलेवन प्लस वन कर देंगे, मतलब कि ये हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू यहाँ लिखेंगे, उसके बाद से वन जो है इस, इसमें लगा ऐड कर देंगे प्लस वन, तो ये हो जाएगा क्या, नाइनटीन हो जाएगा। नाइनटीन का नाइन जो है यहाँ लिख देंगे, फिर वन जो है ला करके इधर ऐड कर देंगे तो टू हो जाएगा, यहाँ पर टू यहाँ लिख देंगे, उसके बाद से जीरो है कुछ भी नहीं है तो ऐसे ही रहना जाएगा, मतलब ये twenty nine thousand two hundred forty one जो है वन सेवेंटी वन का स्क्वायर है। ओके, तो आपने ये देख लिया काफ़ी डिटेल में और काफ़ी अच्छे से कि कैसे हम diagonal method का यूज़ करके किसी भी नंबर का थ्री डिजिट नंबर हो या two digit number हो, हम कैसे स्क्वायर करते हैं। हम यहाँ पर फोर डिजिट नंबर का भी स्क्वायर कर सकते हैं इसी तरीके से, बड़ी आसानी से, केवल ऐड ऐड करके यहाँ पर करना है और यूनिट स्पेस का डिजिट जो है निकाल लेना है। ओके, तो आप समझ चुके होंगे कैसे करेंगे इसमें, तो जरूर लाइक दीजिएगा और एक और कमेंट बॉक्स में पूरा जो भी लिखना है कुछ ना कुछ लिखिए, थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिलेगी मुझे और वीडियो बनाने के लिए। ओके, और शेयर कर दीजिए दोस्तों को। Thank you so much for watching, bye.